Morning students. Today we will start history fourth chapter in the earliest cities. In this chapter हम अर्लीस्ट पीपल्स के ज़रिए जो सबसे पहले सिटीज़ डेवलप हुई थी इंडिया में उनके बारे में जानेंगे कि सबसे पहले सिटीज़ इंडिया में कौन सी इमर्ज्ड हुई थी। ठीक है, तो उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है आपकी the story of Harappa, Indus valley civilization के तहत हड़प्पा एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सिटी थी। Harappa and Mohenjodaro, there are two very famous cities. वैसे तो बहुत सारी सिटीज़ थी इंडस वैली सिविलाइजेशन में, पूरा उसका जो एरियाज था उत्तर प्रदेश का आलमगीर से लेके जम्मू कश्मीर में मांडा और साउथ में महाराष्ट्र, और अगर हम वेस्ट की बात करें तो ईरान तक इसका क्षेत्र स्प्रेड था, फैला हुआ था, स्ट्रेचेस था इंडस वैली सिविलाइजेशन का, यानी सिंधु सभ्यता जिसे कहते हैं हम, सिंधु सभ्यता। तो सिंधु सभ्यता का यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का it is very important city of Harappa. तो सबसे पहले हड़प्पा को खोजा गया था आपका। तो very often old buildings have a story to tell. हम बहुत ही ओल्ड बिल्डिंग्स की स्टोरी के बारे में आज हम बात करेंगे। Nearly hundred and fifty years ago, आज से हंड्रेड एंड फिफ्टी ईयर्स एगो यानी डेढ़ सौ साल पहले, when railway lines were being lay down for the first time in the Punjab, engineering stumbled upon the site of Harappa in present day Pakistan. <clears throat> चूँकि ये हड़प्पा कहाँ पे है? पाकिस्तान में है। हम we are talking about during British period, यानी नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, यानी सबसे पहले ये 1826 में, एग्जैक्ट इसका जो 1826 में है, कैप्टन मैनर्स थे एक, जो कि रेलवे लाइंस के लिए इंजीनियर थे, जो कि रेलवे लाइंस के लिए जगह देख रहे थे, तो उन्हें एक जगह पे बहुत पुरानी ईंटें दिखाई दी हुई 1826 में। तो वो उन्होंने जो ईंटें थीं, ब्रिक्स थीं, वो अपने हेड को जाके वहाँ पे दी। तो कुछ समय बाद उन ईंटों से पता चला कि यहाँ पे इसके नीचे अंडर द सरफेस एक बहुत ही ओल्ड सिविलाइजेशन क्या हो रही है, फ्लोरिश हो रही है, यानी हुई होगी किसी समय पे, तो उसके बारे में पता चला। उसके बाद 1921 and 22 it's very important days for Indus valley civilization, यानी जो हड़प्पा है उसको देखा गया था, वहीं पे ये ईंटें देखी गई थी कैप्टन मैनर्स के द्वारा 1826 में। उसके बाद जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट होते हैं आर्कियोलॉजिस्ट के, उस समय जो थे उन्होंने दो लोगों को यहाँ की खुदाई करने के लिए, डिगिंग करने के लिए, एक्सकेवेशन, एक्सकेवेशन करने के लिए भेजा, जिनमें सबसे इम्पोर्टेंट नाम है जो पाकिस्तान में जो हड़प्पा है उसकी सबसे पहली जो खुदाई की थी तो वो थे आपके दयाराम साहनी 1821 में। एंड ठीक आफ्टर वन ईयर 1922 में राखल दास बनर्जी मोहनजोदाड़ो की उन्होंने खुदाई की और बहुत सारी ओल्ड बिल्डिंग्स, थिंग्स, बहुत सारी चीज़ें, ग्रेन, क्रॉप्स, इन सब के हमें वहाँ पे एविडेंस मिले। इससे पता चला कि जो सिविलाइजेशन है बहुत ही पुरानी है। इतनी वर्ल्ड में कोई पुरानी सिविलाइजेशन नहीं जितनी ये सिविलाइजेशन है। मोस्टली इसके जो साइट्स थे वो कहाँ मिले, किस नदी के किनारे? इंडस यानी सिंधु नदी के किनारे मोस्टली इसके साइट्स मिले। ठीक है, तो हड़प्पा के बारे में हम यहाँ बात करने जा रहे हैं। हड़प्पा जो कि किस नदी के किनारे था? रावी नदी, यानी जो कि भारत में भी बहती है और पाकिस्तान में भी फ्लो करती है। तो हड़प्पा जो है रावी नदी के किनारे है। To them it seemed like a mound that was a rich source of ready made high quality bricks. जो भी हम बात कर चुके हैं, एक टीला मिला था, माउंड मीन्स टीला, जहाँ पे हाई क्वालिटी की ब्रिक्स मिली थी, पकी हुई ईंटें। So they carried off thousands of bricks from the walls of the old buildings of the city to build railway lines. जो कि रेलवे लाइंस बन रही थी उसके लिए वहाँ से उठा के वो ब्रिक्स को ले गए थे। Many buildings were completely destroyed, जिनमें से बहुत सी बिल्डिंग डिस्ट्रॉय हो चुकी थी क्योंकि हज़ारों साल पुरानी ये सभ्यता थी, थाउजेंड्स ऑफ ईयर ओल्ड, इसलिए इसकी ब्रिक्स मोस्टली बिल्डिंग्स थी, मोस्टली चीज़ें डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। Then about eighty years ago, यानी हम बात कर रहे हैं अब एट्टी ईयर्स नहीं बोलेंगे, अब बोलेंगे लगभग हंड्रेड ईयर्स अगो, यानी 1920 से। आर्कियोलॉजिस्ट बता चुका हूँ कौन थे आर्कियोलॉजिस्ट होते थे जो सरफेस को डिगिंग करके, अर्थ को डिगिंग करके और जो थिंग्स को निकालते थे, ओल्ड थिंग्स को निकालते थे, ढूंढते थे और उस पर फिर वो स्टडी करते थे। तो archaeologist found the site and realised that this was one of the oldest city in the subcontinent. यानी जो आर्कियोलॉजिस्ट थे उन्होंने देखा कि ये इस महाद्वीप का सबसे पुराना एक शहर है। As this was the first city to be discovered. यानी एग्जाम में भी आपके पूछे जाता है कि भारत में सबसे पहले किस सिटीज़ को डिस्कवर किया गया था, तो याद रखना it is Harappa. Harappa, okay. All other sites from where similar buildings and other things were found were described as Harappa. These cities developed about 4700 years ago, यानी हम we are talking about 4700 years ago civilization की बात कर रहे थे, इसलिए मोस्टली जो ब्रिक्स थी, चीज़ें थी, थिंग्स थी, वो कैसी हो चुकी थी? डिस्ट्रॉय हो चुकी थी, क्योंकि हम बात कर रहे हैं पाँच हज़ार साल पहले की। यानी ये सभ्यता पाँच हज़ार साल पहले एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पावरफुल फ्लोरिश सिटी रही होगी हड़प्पा, जो हर तरीके से वेल मैनेज्ड थी। वहाँ के हाउसेज, वहाँ के ड्रेन सिस्टम, वहाँ की लाइट्स, वहाँ की रोड्स, एवरीथिंग is perfect. तो very often old buildings are pull down to make way for new constructions. Do you think it is important to preserve old buildings? हमें रखनी चाहिए ओल्ड बिल्डिंग्स को प्रिजर्व। चलिए तो हम बात कर रहे हैं, we are talking about Harappa. Okay, चलिए, what was special about these cities? अब इस सिटीज़ में स्पेशल क्या था? तो many of these cities were divided into two or more parts, यानी ये सिटीज़ जो भी फाउंड हुई थी इंडस वैली सिविलाइजेशन में, वो दो भागों में डिवाइडेड थी। Usually the part to the west was smaller but higher, यानी जो पार्ट था वेस्ट का, यानी हम डायरेक्शन को देखें ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ, तो जो वेस्ट का था वो स्मॉलर था लेकिन हायर था, यानी ऊंचा था। तो archaeologist describe this as the citadel. Generally the part of to the east was larger, larger but lower, यानी सिटाडल बोलते थे इसको। और generally the part to the east was larger but lower, जो कि ईस्ट का पार्ट था वो लार्ज था, उससे बड़ा, लेकिन कैसा था, लोअर था, नीचे साइड में था। Okay, this is called the lower town. यानी कि टू पार्ट्स में इंडस वैली सिविलाइजेशन की बहुत सारी सिटीज डिवाइड थे, upper part and lower part. तो अपर पार्ट से आप समझ रहे होंगे अपर पार्ट्स में कौन लोग रहते हैं, रिच लोग रहते होंगे, रूरल लोग रहते होंगे, ट्रेडर्स रहते होंगे, स्पेशलिस्ट क्राफ्ट पर्सन्स रहते होंगे। और लोअर में यानी ईस्ट साइड में कौन लोग रहते होंगे, पब्लिक पीपल। ठीक है, this is called lower town. Very often walk of baked brick were built around each part. The bricks were so well baked that they have lasted for thousands of year. यानी जो यहाँ पे ईंटों का यूज़ हुआ है दोनों पार्ट्स में, वो हजारों सालों से वैसी ही है, बनी हुई अभी तक, बिल्कुल सही है। The bricks were laid in the interlocking pattern and that made the wall strong. और जो ब्रिक्स लगी हुई वो इंटरलॉकिंग, एक दूसरे से लॉक्ड है, इंटरलॉकिंग है, पैटर्न पे बनी हुई है और बहुत ही स्ट्रॉन्ग यहाँ की वॉल्स हैं, दीवारें हैं।
Okay, in some cities special building were constructed on the citadel. मुख्य जो शहर होता था, केंद्र होता था, वहाँ पे बिल्डिंग्स बनी हुई, यानी कि आपके अपर पार्ट में। For example in Mohenjodaro a very special tank which archaeologist call the Great Bath. It is very important in uh, your future when you preparing any competition exam. So you will found कि these type questions come in competitive exam. Competitive exam में इस तरह के क्वेश्चन पूछा जाता है और मैं भी आ भी चुका है कई बार एग्जाम में कि ग्रेट बाथ कहाँ पे फाउंड हुआ है, कहाँ पे पाया गया है। तो ये मोहनजोदाड़ो में एक बहुत बड़ा स्नानागार ग्रेट बाथ मिला है हमें। Was the build in this area, सबसे बड़ी बिल्डिंग है ये great bath. Build area this was lined with bricks coated with plaster, यानी ब्रिक्स का यूज किया गया, उसमें प्लास्टर का भी यूज किया गया, यानी पलस्तर है। And made water tight with a layer of natural tar, और नेचुरल तार बिछाया गया इसकी लेयर्स में, जो कि पानी नीचे ना जाए, इसलिए जैसे हम सीमेंटेड लगा देते हैं पानी नीचे नहीं जाता है, है ना, तो वैसे ही यहाँ पे तार का यूज किया गया, नेचुरल तार जो होता है हम जिसे रोड पे यूज करते हैं, जो डामर भी बोलते हैं जिसे। There were steps leading down to it from two sides. अब यहाँ पे जो वेल्स मिले हैं हमें, कुएँ मिले हैं, उसमें नीचे जाने के दोनों साइड में सीढ़ियाँ भी मिलती हैं हमें। While there were rooms on all sides, चारों तरफ से रूम्स भी यहाँ पे मिलते हैं मकान। Water was probably brought in from a well, पानी कहाँ से लाया जाता था? कुएँ से लाया जाता है। And drained out after use, और उसके बाद उसे वहाँ से निकाल भी दिया जाता था। Perhaps important people took a dip in this tank on special occasion, ऐसा माना जाता है स्कॉलर के अकॉर्डिंग टू स्कॉलर कि इसको किसी स्पेशल ओकेजन पे ही यूज़ किया जाता था इस टैंक को। यानी ऐसा मानना है कि यहाँ पे वर्कशिप जैसी कोई चीज़ रही होगी, पूजा पाठ जो यहाँ रिचुअल्स कह सकते हैं, प्रैक्टिसेस कोई होती हो, तो लोग जैसे आज भी मेनली आप किसी भी मंदिर टेम्पल्स में जाएंगे, गुरुद्वारा में जाएंगे, तो you out of gurdwara, out of मंदिर आप टैंक जरूर है कहीं ना कहीं आपको एक दिखाई देगा, जहाँ पे लोग मोस्टली अपने आप को कह सकते हैं प्योर करते हैं, बात करते हैं, तब मंदिर में जाते हैं, प्रवेश करते हैं, पूजा पाठ करते हैं। तो ऐसा ही यहाँ के स्कॉलर्स का मानना है कि ऐसा कुछ रहा होगा। अब ये आप मैप में देखिए, मैप में इंडिया के वेस्ट यानी कि पाकिस्तान वाले एरियाज़ में मोहनजोदाड़ो और सुतकाको दो इम्पोर्टेंट सिटीज़ दी हैं आपकी पाकिस्तान में। और इंडिया में देखिए, पाकिस्तान में हड़प्पा भी दिया है, है ना। और फिर ये इधर साइड में, ईस्ट साइड में Ganeriwala, Kalibangan, है ना, Chanhudaro, Dholavira, Surkotada, Lothal. It is very important city of Indus Valley Civilization in in India. ये इंडिया में है हड़प्पा सभ्यता की, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है? क्योंकि सबसे पहले हमने हड़प्पा नामक स्थान पे ही इसके रिमेंस देखे थे, यानी सबसे पहले जिस स्थान से शुरुआत होती है उसी नाम से उसको नॉमिनेशन उसका किया जाता है, तो इसलिए इसे दूसरा नाम हड़प्पा सिविलाइजेशन भी कहते हैं। फिर मोस्टली इसके साइट्स मिले इंडस रिवर के किनारे, तो इसका नाम चेंज हो गया, इंडस वैली सिविलाइजेशन हो गया। ओके, चलिए तो हम बात कर रहे थे ग्रेट बाथ की, तो Great Bath is located in Mohenjodaro. ठीक, चलिए other cities such as Kalibangan in Rajasthan में है, Lothal in Gujarat had fire altars where sacrifices may have been performed. यहाँ पे कह सकते हैं कि कालीबंगा और लोथल से हमें क्या मिले हैं, अग्निवेदिका मिली है, यानी ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे पूजा पाठ होती होगी, परफॉर्म कुछ ऐसा ही होता होगा। घर में भी हम पूजा पाठ करते हैं तो अग्निवेदिका बनाते हैं जिसमें पूजा पाठ की सामग्री डालते हैं, वैसा ही फायर अल्टर्स मिले यहाँ पे। And some cities like Mohenjodaro, Harappa and Lothal had elaborate store houses, और यहाँ पे स्टोर हाउसेज भी हमें मिले हैं मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा और लोथल जैसी जगह पे। ओके, चलिए this is a scene of Great Bath. ये ग्रेट बाथ है जो हमें मिला है मोहनजोदाड़ो से। Okay, the picture of Great Bath located in Mohenjodaro. And houses, drains and streets. अब हम we are discussion about houses, drain and street के बारे में पढ़ेंगे, है ना। तो generally houses were either one और टू स्टोरीज हाई, यानी यहाँ की जो हाउसेज मिले हैं उनमें कॉमन क्या है कि वो दो स्टोरी के मिले हैं, वन और टू स्टोरीज के, यानी थर्ड स्टोरी नहीं मिली है, तीसरी मंजिल नहीं मिली है, दो मंजिला मकान मिले हैं यहाँ पे, एक मंजिला और दो मंजिला कह सकते हैं, one storey and two stories with rooms built around a country yard. और रूम्स के चारों तरफ बीच में एक आँगन भी मिला है, काफ़ी ओपन एरिया। आप मोस्टली गाँव में जब देखेंगे, विलेजेस में जाएँगे तो वहाँ पे इसी तरह का मिलता है आपको, चारों तरफ से मकान होता है, रूम्स होते हैं और बीच में एक काफ़ी आँगन होता है, कंट्री यार्ड। <clears throat> तो ऐसे ही मिले हैं, सराउंडिंग रूम्स हैं और बीच में कंट्री यार्ड है। Most houses had a separate bathing area, और ये सब किससे हैं, बाथिंग एरिया से सेपरेट अलग है, यानी कि नहाने के लिए अलग बना हुआ होता था। And some had wells to supply water, और कुछ ऐसे मिले जहाँ वाटर सप्लाई होती थी, यानी बिल्कुल एडजॉइनिंग वेल्स होते थे, कुएँ होते थे लगे हुए, ठीक है। तो many of these cities had covered drain, notice how carefully these were laid out. अब यहाँ की जो ड्रेन सिस्टम मिला बहुत ही बढ़िया मिला है, जो कि कवर था, ड्रेन सिस्टम था, जो नालियाँ थी, जो घर का पानी जाता था बाहर सिटीज़ में, आउट ऑफ सिटीज़। आज भी हम देखते हैं ड्रेन सिस्टम होता है शहरों का, नालियाँ बनी होती हैं रोड्स के किनारे और वो कहीं बाहर जाके सारा पानी गिरता है, गंदा जो पानी होता है डर्टी। वैसे यहाँ पे ड्रेन जो थी सिस्टम वो बहुत ही वेल मेंटेन था, कवर्ड थी सारी ड्रेन, ऊपर से कवर्ड की हुई थी, ठीक है। तो इस तरह मिला हूँ मैं। Although you can't see it, each drain had a gentle slope so that water could flow through it. इतना जेंटली बना हुआ था कि जो पानी है वो आराम से <clears throat> ऊपर से नीचे स्लोप बिल्कुल ढलान में आराम से पानी जाता था उसमें। Very often drain in houses were connected to those on the street and smaller drain led into bigger ones. और ये सारे जुड़े हुए थे, क्या थे, मेन बाहर रोड पे जो ड्रेन थी उससे, और ये ड्रेन जाके एक जगह पे पानी पूरा गिरता था इनका। As the drain were covered, inspection holes were provided at interval to clean them. और बीच बीच में होल्स भी बने हुए थे जहाँ पे गंदगी गिरती थी उसको साफ भी करने का सिस्टम था। All three houses, drain and street were probably planned and built at a same time. मतलब इतनी अच्छी प्रॉपर तरीके से प्लान था आज से 4700 इयर्स एगो, आज से 5000 साल पहले हमारे सभ्यता इतनी स्ट्रांग थी कि ये सब जो आज हम कहते हैं प्रॉपर बनाते हैं हाउसेज, जो हम 5000 साल पहले ही बनाने लगे थे, proper houses, drain and street system. List at least two differences between the houses described here and those that you studied about in chapter 3. Chapter 3 में भी हम पढ़ चुके हैं कैसे मकान, पिट हाउसेज के बारे में पढ़ चुके हैं, हैं? पिट हाउसेज यानी ज़मीन के अंदर, इन जम्मू कश्मीर में आपने पढ़ा कि जैसे कोल्ड सीजन में वो ज़मीन के अंदर गड्ढे बना के रहते थे और समर सीजन में ऊपर भी खाना बनाते थे। इस तरह के रेक्टेंगल मकान मिले हैं। ठीक, चलिए city in life in the city. अब हमने सिटी के बारे में पढ़ लिया कि सिटी प्रॉपर हाउसेस थे, ड्रेन सिस्टम था, है ना, और क्या था, ड्रेन सिस्टम था, स्ट्रीट थे प्रॉपर। अब लाइफ कैसी थी, यानी यहाँ के लोग क्या करते थे, तो Harappan city was a very busy place, यानी बिजी में से पॉपुलेशन रही होगी इसलिए बिजी रहता होगा। There were people who plan the construction of a special building in the city. लोगों ने जो प्लान की थी स्पेशल सिटी का प्लान करते थे, ऐसे लोग भी थे। There were probably the rulers, शायद रूलर्स भी रहे होंगे। It is likely that the rulers sent people to distance lands. जो यहाँ के रूलर्स थे वो <coughs> लॉन्ग डिस्टेंस पे भेजते थे लोगों को to get metal, precious stones and other things that they wanted. यानी इन चीज़ों के लिए वो दूर देशों में भेजते थे अपने लोगों को, मेटल्स के लिए, प्रीशियस स्टोन्स के लिए और अदर थिंग्स के लिए that they wanted, जो चाहते थे। They may have kept on the most valuable object such as ornaments of gold and silver. Gold and silver की ऑर्नामेंट्स भी पसंद करते थे, यानी कि जेवर, गहने और ब्यूटीफुल बीड्स, बीड्स के बने हुए होते थे मोतियों के, for themselves. And there were scribes, people who knew how to write. Scribes भी होते थे जो आपको लिखते थे, किस पे, पाम लीफ पे या बच ट्री के लीफ पे, जिसे कहते हैं मनुस्क्रिप्ट्स। मनुस्क्रिप्ट्स को कौन लिखते हैं? स्क्राइब्स, जो लिखना जानते थे उन्हें स्क्राइब्स कहा जाता है, scribers. Who helped prepare the seals and perhaps wrote on other material that have not survived. Besides, इसके अतिरिक्त और क्या होता था, there were man and women craft person, craft person भी होते थे, स्पेशल जो हैंड से बनी हुई चीज़ें होती थी, मैन और वुमेन दोनों करते थे। Making all kinds of thing, हर तरह की चीज़ें बनाते थे हाथ से। Either in their own homes और इन स्पेशल वर्कशॉप्स, अपने घरों में भी बनाते थे और उनकी अपनी वर्कशॉप भी होती होगी, वहाँ पे भी बनाते होंगे। People were travelling to distance land और रिटर्निंग विद रॉ मटेरियल, यानी डिस्टेंस, डिस्टेंस लैंड्स पे जाते थे, दूरी मतलब दूर देश में जाते थे और जब आते थे तो रॉ मटेरियल लेके आते थे। And perhaps stories, many terracotta toys have been found, बहुत सी मिट्टी की खिलौने मिले हैं हमें। And children must have played with these, और इनसे बच्चे खेलते थे। टेराकोटा मीन्स, अ, जो मिट्टी की बनी हुई टॉयज होते थे उन्हें टेराकोटा बोला जाता था। यहाँ पे आप देखिए पिक्चर दी हुई है कुछ दो, ये किसके सीन्स हैं, तो ये नीचे लिखा हुआ है, जो पहली सीन है ऊपर वाली ये विद ड्रेन, तो a street is Mohenjodaro with a drain, drain system इस तरह था, पक्की ईंटों का बना हुआ होता था, प्रॉपर पानी इनसे जाता था, जो हम आज इस तरह की बनाते हैं और अपने आप को बहुत सिविलाइज्ड मानते हैं। हम आज से पाँच हज़ार साल पहले ही सिविलाइज्ड थे, इस तरह की चीज़ें बनाते थे। सेकंड में दिया है वेल, ये कुआँ है, एंड लेफ्ट साइड में क्या दिया है, ये हड़प्पन सील, ये सील का यूज होता था। आपने you watch, Mohenjodaro, उसमें आपने इस तरह की एक पिक्चर देखी होगी, तो ये क्या थी, सील थी। The sign on the top of the seal are part of the script. This is the earliest form of writing known in the subcontinent. Scholars have tried to read these signs, but we still do not know exactly what they mean. हम कोशिश कर रहे हैं पढ़ने की, लेकिन हम अभी तक इस स्क्रिप्ट को ऊपर जो लिखी हुई है इसके हम पढ़ नहीं पा रहे हैं अभी तक। ठीक है, लेफ्ट, ये लेफ्ट में टेराकोटा टॉयज है, यानी मिट्टी के बने हुए खिलौने हैं आपके। चलिए न्यू जो <clears throat> अब हम टॉपिक पे बात करेंगे, वो न्यू टॉपिक क्या है, new crafts in the city. तो we will discussion tomorrow. Thank.